नमस्कार, Real life recipe में आपका स्वागत है। आज हम बनाएंगे Raj kachori. तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए हम लेंगे मैदा एक कप। मैंने एक कप मैदा लिया है। अब हम इसमें डालेंगे बेकिंग सोडा एक छोटा चम्मच, बेकिंग पाउडर एक छोटा चम्मच और नमक स्वाद के अनुसार। अब हम इसमें डालेंगे घी दो बड़े चम्मच। नॉर्मल जो घर में खाने वाली चम्मच होती है उससे हम डालेंगे दो चम्मच घी। आप रिफाइंड वाली भी ले सकते हैं, वैसे घी से इसका कुरकुरापन ज़्यादा आता है और ये खस्ता बनेगा। इसे हम अच्छी तरह मिलाएंगे। सारी चीज़ों को हम मिक्स कर लेंगे। अब हम इसका मुट्ठी बनाकर देखेंगे। इस टाइप से अगर आपका मुट्ठी बन रहा है तो मोयन बिल्कुल परफेक्ट पड़ा है। अब हम इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डालकर इसको गूंथ लेंगे। इसे हमें ज़्यादा सॉफ्ट नहीं बनाना है, इसका हमें थोड़ा टाइट डो ही बनाना है। आटा हमारा गूंथ चुका है। अब हम इसे रेस्ट करने के लिए 20 मिनट तक ढक करके छोड़ देंगे। 20 मिनट हो चुका है। आटा को हम फिर से अच्छी तरह मिक्स करके इसको चिकना कर लेंगे। आटा हमारा एकदम परफेक्ट गूंधा है। इधर हम गैस को ऑन करेंगे और कढ़ाई को गर्म होने के लिए रखेंगे। जब तक कढ़ाई हमारा गर्म हो रहा है तब तक हम सारे आटों की लोइयाँ बना लेंगे। हमें पूरी से थोड़ा बड़ा लोई लेना है क्योंकि इसे हमें मोटा मोटा बेलना है। इसे हथेलियों के बीच रखकर हम चिकना करके लोई बना लेंगे। इसी तरह हम सारी लोई को बनाकर रख लेंगे। इसे हथेलियों के बीच दबाते हुए चिकना करते हुए मैंने सारा लोई बना लिया है। अब हम कढ़ाई में डालेंगे रिफाइंड ऑयल और इसे गर्म होने के लिए रखेंगे। जब तक तेल हमारा गर्म हो रहा है तब तक हम कचौड़ियों को बेल लेंगे। इसे हमें ज़्यादा पतला नहीं बेलना है, इसे नॉर्मल पूड़ी से मोटा ही बेलना है और थोड़ा बड़ा बेलना है।
इसे हम ज़्यादा पतला कर देंगे तो फिर ये खस्ता और करारा नहीं बनेगा, इसलिए इसे हमें मोटा ही रखना है। मैंने सारे कचौड़ियों को बेल लिया है। इधर तेल भी हमारा गर्म हो चुका है। अब हम इसमें एक एक करके सारे कचौड़ियों को तल लेंगे। तेल हमारा बिल्कुल गर्म है। अब हम उसमें डालेंगे कचौड़ी और उसे धीरे धीरे प्रेस करते हुए उसको तलेंगे जिससे कि वो फूल जाए। इस तरह प्रेस करने से देखिए कितने अच्छे से फूल गया है। अब हम इसे पलट कर दोनों तरफ गोल्डन ब्राउन होने तक सेक लेंगे। आँच का फ्लेम हमें हाई ही रखना है, नहीं तो तेल ठंडा हो जाएगा और कचौड़ी नरम हो जाएगी। इसे हम अच्छी तरह पलट पलट कर गोल्डन ब्राउन होने तक तल लेंगे, जिससे कि ये करारा और खस्ता बने। कचौड़ियों के ऊपर हम थोड़ा थोड़ा तेल डालते जाएंगे जिससे कि ये अच्छे से सिक जाए। अब हम इसे निकाल लेंगे और फिर हम दूसरा कचौड़ी इसी तरह प्रेस करते हुए गोल्डन ब्राउन होने तक तलेंगे। देखिए कचौड़ी हमारा बिल्कुल तैयार हो चुका है। इसे हमें अच्छी तरह सेक लेना है। अब हम इसे पलट कर सेक लेंगे जिससे कि ये कुरकुरा हो और हम फिर इसे निकाल लेंगे। चलिए अब हम इसका फिलिंग शुरू करते हैं। ये देखिए कचौड़ी हमारा कितना खस्ता बना है। ऐसे बीच से हम उसको तोड़ लेंगे। अब हम इसका फिलिंग तैयार करेंगे। फिलिंग के लिए मैंने लिया है उबला हुआ एक बड़ा आलू। इसको मैंने छोटे छोटे टुकड़ों में काट लिया है। उसमें डालेंगे स्वाद के अनुसार नमक। अब हम इसमें ऐड करेंगे साबुत मूंग और सफ़ेद वाला चना, जिसको मैंने रात भर भिगो करके रखा था और मैंने इसे 10 मिनट बॉयल भी किया है। अब हम इसके अंदर डालेंगे, अब हम इसमें डालेंगे एक छोटा चम्मच चाट मसाला और इसे अच्छी तरह मिक्स करेंगे। अब हम इसे कचौड़ियों में फिलअप करेंगे। सबसे पहले हम एक चम्मच चना और आलू का मिक्सचर डालेंगे। अब हम इसमें ऐड करेंगे हरी चटनी। अब हम इसमें डालेंगे दही, लाल चटनी। मैंने हरी और लाल चटनी का लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। इसमें डालेंगे थोड़ा सा कटा हुआ प्याज, ये ऑप्शनल है, थोड़ा सा कटा हुआ गाजर। हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा सेव, मैंने मार्केट से ही लिया है। अब हम इसके ऊपर से छिड़केंगे थोड़ा सा चाट मसाला, थोड़ा लाल मिर्च पाउडर, धनिया पत्ता और कुछ अनार के दाने।
फिर से हम डालेंगे इसके ऊपर सेव, थोड़ा सा दही, थोड़ा हरा चटनी और थोड़ा सा लाल चटनी। सेम प्रोसेस को दोहराते हुए हम सारी कचौड़ी को भर लेंगे। कचौड़ी हमें पूरा फुल करके भरना है। ये देखिए हमारा Raj kachori कितना अच्छा बन के तैयार हुआ है। देखने में भी अच्छा लग रहा है और खाने में भी उतना ही टेस्टी है। अगर आपको ये हमारा वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें।